बिलासपर सदर के पूर्विदायक बंबर्ठाकुने कॉंग्रेस के बर्रष्च नेता को पार्टी के पक्ष में काम करने सहित गलत ब्यानवाजी करनी की नसीहती है। बिलासपर का गुर्प है जबकि कॉंग्रेस पार्टी पर पार्टी के तमाम पदाधिकारी पर नेता नरेंदर मोधी अमित चापर जगत परकाश नेड़ा की दमनकारी नितियों के खिलाफ लड़ाए लड़ रहे हैं और कॉंग्रेस का एक मरिश्ट नेता जेपी नेड़ा की ये कॉंग्रेस पार्टी को कमजोर करने का प्रयास है हाई कमान को ऐसे लोगों के खिलाफ अंकुष लगाना चाहिए इस दोरान बंबर ठाकुर ने ना नोमन तेल होगा ना राधा नाचेगी के कहावत के मादन से भी नसीहत दी बीस तारीक को दो दिन पहले पूरे प्रदेश में एक बहुत बड़ा अंदोर्ण कांग्रेस पार्टी ने त्यार किया जिसमें मानिय मुकेशाग दोत्री जी ने हमिरपूर में अंदोर्ण किया कॉल सिंग ठाकुर जी ने और बाली साब ने मंडी के अंतर जो है अंदोर्ण किया और हजारों की संख्या में लोग इस दमरकारी सरकार के खलाब उमड़े लेकिन एक व्यक्ति बिरास्पूर का एक व्यक्ति जो है अंग्रेस पार्टी को कि किसी कारेक्रम में नहीं आता कि सी जरसे में नहीं आता जगत प्रकाइसनेटाजी के ऊपर को ज़ियान नहीं देता है और अपने है कि पुड़ो महामंतिली से ज़ियान लगोता है कि हम ये लगतार में हो हुंग को ओमकर्स के दिखंदे रहे हैं सभी जबनता है कि मैं कल मुखें मंतरी बढ़िआ हैं सभेरें बढ़आ हैं कांग्रेस पार्डी को इस परकार के अख़बारों में ख़बरें चपवाना ये एक दुरुभाग्या पूरुन है और पार्डी को कमजोर करने का ये प्रियास है मैं हाई कमान से इन वेदेन करना चाहूँगा कि ऐसे लोगों के ओपर जो है अंकुस लगाएं इनकी घतिविदियों के ओपर और इंक्वारी करें कि क्यों जीना प्रसद जो है हमारी आठ वेक्ति होने के बावजूद क्रोस बोटिंग करके जो है भार्डी जैनता पार्डी क क्यों सद़ ब्लॉग के कांग्रेस पार्डी एक चोंब्र को अपना पताते हैं तो भू है तो गया आज दिन तक नुनिल को पर नहीं दिए किसी धरने पर्दसन में सामिल नहीं होते ऐसे मैं कहना चाहूंगा ऐसे कॉंग्रेस पार्टी मजबूत नहीं होगी इन लोगों को पार्टी को मजबूत करने के लिए धरने पर्दसनों में जाना चाहिए और जो प्रदेशत एक्स के कारेकरम में नाय और जो बड़े निता के अरो भगा नवादानाची नवानाची